हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihar samachar में। आज हो गया 14 मार्च 2021। तो चलिए बिहार के टॉप 15 बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो हमेशा की तरह आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं।
हैं।
साथ ही अपने तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दें और वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, एमसीडी में स्पेशल एजुकेटर पदों पर 1126 वैकेंसी। जी हां, डीएसएसबी ने एमसीडी में स्पेशल एजुकेटर पदों पर 1126 वैकेंसी निकाली है। इनमें चार सौ सतासी पद अनारक्षित है। ईडब्ल्यूएस के लिए चौवन, ओबीसी के लिए तीन सौ अट्ठाईस, एससी के लिए एक सौ चौंसठ और एसटी के लिए तिरानवे पद आरक्षित है। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 15 मार्च 2021 से शुरू होगी। इच्छुक उम्मीदवार D S S B online dot N I C dot in पर जाकर 14 अप्रैल 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि इसके लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास एवं रिहेबिलिटेशन काउंसिलिंग ऑफ इंडिया से मान्यता प्राप्त स्पेशल एजुकेशन में दो वर्षीय डिप्लोमा एवं सीटेट सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। इसमें आयु सीमा अधिकतम 30 वर्ष रखा गया है। और आवेदन की फीस की बात करें तो सामान्य वर्ग के लिए सौ रुपये शुल्क देना होगा और महिला एस टी एस सी के लिए कोई फीस नहीं लगेगा। बिहार में छह जिलों के लिए मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट, लोगों से की अपील, बिजली चमकने पर घर से ना निकले। जी हां, अगर आप या आपके परिजन गया, नवादा, औरंगाबाद, सीतामढ़ी, शिवहर और मधुबनी जिले में रहते हैं तो यह अलर्ट आपके लिए है।
निकले।
मौसम विज्ञान केंद्र ने इन जिलों के कुछ भागों में वज्रपात होने की चेतावनी दी है। आप इस इलाके में नहीं रहते हैं लेकिन यहां रहने वाले किसी परिचित को जानते हैं तो यह खबर तत्काल फॉरवर्ड करें।
आप
इस न्यूज को जल्द से जल्द किसी भी सोशल मीडिया के माध्यम से, जैसे कि व्हाट्सएप या फेसबुक के माध्यम से जरूर अपने परिचित को शेयर करें।
आप
आपको बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र के पूर्वानुमान के मुताबिक 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने की संभावना है। मौसम विभाग ने मधुबनी क्षेत्र में भी लोगों से अलर्ट रहने को कहा है। यहाँ भी बारिश के साथ वज्रपात और बिजली कड़कने की संभावना है। सीतामढ़ी और शिवहर को लेकर भी ऐसा ही अलर्ट जारी किया है। बिहार विधानसभा में आरजेडी और बीजेपी विधायकों के बीच धक्का मुक्की, कुर्सी पलटी। जी हां, बिहार विधानसभा में शनिवार को मंत्री रामसूरत राय के इस्तीफे की मांग को लेकर विपक्ष ने जोरदार हंगामा किया। विधानसभा की दूसरी पाली जैसे ही शुरू हुई, विपक्ष ने शराबबंदी को लेकर जमकर हंगामा करना शुरू कर दिया। इसी बीच विधानसभा में पक्ष और विपक्ष के विधायकों के बीच धक्का मुक्की शुरू हुई। सत्ता पक्ष के सवाल पर विपक्ष इतना भड़क गया कि नौबत हाथापाई तक पहुंच गई। विपक्ष के विधायक विधानसभा अध्यक्ष के नजदीक वेल तक पहुंच गए और उन्होंने वहां रखी कुर्सियां पलट दी। इस दौरान बीच बचाव के लिए मंत्री सुमित सिंह और नीरज बबलू भी वेल में आ गए। उनके साथ मार्शल भी वेल में पहुंचे।
अगली बड़ी खबर, विधानसभा में हंगामे के बाद राज्यपाल से मिलने पैदल निकले तेजस्वी यादव, राजभवन के बाहर किया हंगामा। राजद नेता व बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने शराब मामले में मंत्री रामसूरत राय के विवाद को लेकर कल बिहार विधानसभा से राजभवन के लिए पैदल मार्च शुरू किया। वो राजभवन की ओर कूच कर गए। उनके साथ राजद के विधायक भी मौजूद थे। कल सदन में पूरे मामले को उठाने के बाद राजद और माले ने विधानसभा में प्रदर्शन किया और सड़क पर उतर गए। बता दें कि तेजस्वी यादव ने कल शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मुजफ्फरपुर में एक स्कूल से शराब की खेप बरामद होने के मामले से तेजस्वी यादव ने बिहार सरकार के मंत्री राम सूरत राय पर हमला किया था। उन्होंने भाजपा के मंत्री पर कई गंभीर आरोप भी लगाए। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर के अर्जुन मेमोरियल स्कूल परिसर से शराब बरामदगी और हेडमास्टर की गिरफ्तारी मामले में बिहार सरकार के मंत्री व भाजपा नेता राम सूरत राय पर हमला करते हुए इस पूरे मामले में बड़े खेल के तरफ इशारा किया था और स्कूल की संपत्ति में मंत्री राम सूरत राय के परिवार को लपेटा था। इस पूरी घटना के बाद तेजस्वी यादव राज्यपाल से मिलकर उन्होंने इस मामले की ज्ञापन सौंपी। कोरोना जांच में गड़बड़ी विधानसभा कमेटी से कराने की मांग, तेजस्वी ने सरकार को घेरा। बिहार में कोरोना टेस्टिंग के दौरान गड़बड़ी का मामला कल एक बार बिहार विधानसभा में उठा। दरअसल विधानसभा में प्रश्नोत्तर काल के दौरान आरजेडी विधायक ललित यादव ने सरकार से इस मामले में की गई कार्रवाई को लेकर जवाब मांगा था। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने सदन में बताया कि इस मामले में कई जिलों के अंदर जांच कराई गई, लेकिन जमुई को छोड़कर और कहीं गड़बड़ी सामने नहीं आई। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई भी की गई। इसके बाद ललित यादव ने सदन में मांग रखी कि विधानसभा कमेटी से गड़बड़ी की जांच कराई जाए। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने विपक्षी विधायक के इस मांग को खारिज कर दिया, जिसके बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी सदन में उठ खड़े हुए। तेजस्वी यादव ने कहा कि विधानसभा में सरकार ने पहले ही कमेटी बनाने की बात कही थी, सभी दलों के नेताओं को उस कमेटी में रखने की बात कही गई थी और इस कमेटी को कोरोना से निपटने के लिए जवाबदेही लेने की बात हुई थी, लेकिन उसका कुछ भी नहीं हुआ। तेजस्वी यादव ने कहा कि सरकार को इस मामले में उदासीनता की वजह से कमेटी बनाकर पहल करनी चाहिए। दूसरी ओर सदन में हंगामे के बाद नीतीश को तलाश रहे हैं तेजस्वी, बोले विपक्ष की आवाज दबाने की कोशिश हो रही है। बिहार विधानसभा में मंत्री रामसूरत राय को लेकर हुए जबरदस्त बवाल के बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को तलाशते नजर आए। विधानसभा से बाहर निकलकर तेजस्वी ने विधानमंडल परिषद से प्रेस वार्ता की। उन्होंने नीतीश कुमार की गैर मौजूदगी पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि सदन में हंगामा हो रहा है, सरकार के एक मंत्री के ऊपर गंभीर आरोप लगे हैं और सभी दस्तावेज के साथ हम सवाल पूछ रहे हैं, बावजूद इसके मुख्यमंत्री आज सदन से गैर हाजिर है। तेजस्वी यादव ने कहा कि विधानसभा में वह अपनी बात रखना चाहते हैं, लेकिन सत्ता पक्ष के लोगों ने ऐसा नहीं करने दिया। तेजस्वी यादव ने आरोप लगाया कि विधानसभा में जनहित के सवाल का जवाब सत्ता पक्ष या सरकार नहीं दे रही है। 16 से 21 अप्रैल तक किला मैदान में बक्सर के राम राम महोत्सव 2021 का होगा आयोजन। भारतीय क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग होंगे शामिल। जी हां, बक्सर के किला मैदान में बक्सर के राम राम महोत्सव 2021 का आयोजन होगा। 16 अप्रैल से 21 अप्रैल तक यह कार्यक्रम आयोजित की जाएगी, जिसमें भारतीय क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग शामिल होंगे। रामानंद सागर के रामायण धारावाहिक में राम की भूमिका निभाने वाले अभिनेता अरुण गोविल, गूगल बॉय कोटिल पंडित, बाल कथा वाचक शशि शेखर, आधुनिक रामलीला की जानी मानी कथक नृत्य गंगा रेखा मेहरा समेत कई बड़ी हस्तियां शामिल होंगी। वहीं इस महोत्सव में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के भी कई लोग पहुंचेंगे। जेडीयू में आरएलएसपी का होगा आज विलय, नीतीश के मौजूदगी में उपेंद्र कुशवाहा कबूलेंगे नेतृत्व। बिहार के सियासी गलियारे से इस वक्त की बड़ी और ताजा खबर सामने आ रही है। राष्ट्रीय लोक समता पार्टी का जनता दल यूनाइटेड में आज यानी रविवार को विलय हो जाएगा। रविवार को दोपहर दो बजे जेडीयू कार्यालय में विलय का कार्यक्रम रखा गया है। उपेंद्र कुशवाहा ने कल अपनी पार्टी के नेताओं की महत्वपूर्ण बैठक बुलाई थी। इस बैठक में विलय संबंधी प्रस्ताव पर चर्चा के बाद अंतिम तौर पर यह फैसला कर लिया गया है कि जनता दल यूनाइटेड में राष्ट्रीय लोक समता पार्टी का विलय हो जाएगा। हालांकि यह केवल औपचारिकता मात्र थी। कुशवाहा पहले ही विलय को लेकर सारी बातचीत कर चुके थे। बिहार बोर्ड बारहवीं परीक्षा की आंसर की जारी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 की आंसर की बोर्ड की आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot government dot in पर जारी कर दी है। परीक्षार्थी वेबसाइट पर जाकर प्रश्न पत्र में पूछे 50 फीसदी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की आंसर की चेक कर सकते हैं। किसी प्रश्न के उत्तर पर कोई ऐतराज है तो अपनी आपत्ति 16 मार्च तक ऑनलाइन मोड से दर्ज करवा सकते हैं। स्कूल में शराब बरामदगी पर मंत्री ने दी सफाई, कहा दो दिन के अंदर माफी मांगे तेजस्वी वरना करूंगा मानहानि का केस। जी हां, बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने प्रश्नकाल शुरू होते ही सदन में राम सूरत राय का मुद्दा उठाया और सरकार से इस पर जवाब मांगा। उन्होंने मंत्री की तस्वीर दिखाते हुए कहा कि जिस स्कूल से शराब बरामद हुई है उससे मंत्री सीधे तौर पर जुड़े हुए हैं। स्कूल उन्हीं का है और शराब मामले में मंत्री और उनके भाई सीधे जुड़े हुए हैं। वहीं इस मामले पर मंत्री राम सूरत राय ने कहा कि मेरा अपने भाई से कोई संबंध नहीं है। 2012 में हमारा रजिस्टर्ड बंटवारा हो चुका है। अगर वह इस घटना में दोषी है तो सरकार उनके खिलाफ कार्रवाई करे। इसके जांच किसी भी एजेंसी से कराए, हमें कोई आपत्ति नहीं है। एनडीए सरकार दोषियों पर कार्रवाई करने के लिए जानी जाती है, न कि उसे बचाने के लिए। इसके अलावा उन्होंने राजद को चैलेंज किया। भूजस्व मंत्री ने कहा कि यदि तेजस्वी यादव दो दिन में माफी नहीं मांगते हैं तो उन पर मानहानि का केस करेंगे।
इंग्लैंड के क्लिप्टन के तर्ज पर राजगीर में बना सस्पेंशन ब्रिज, पैर रखते ही चनक जाएगा शीशा। जी हां, नेचर सफारी नालंदा, नवादा और गया के 500 हेक्टेयर वन क्षेत्र में इसका निर्माण किया गया है। इसमें बनाया गया देश का पहला ग्लास स्काई वॉक ने खूब धूम मचाया। इसके बाद यहाँ इंग्लैंड के क्लिप्टन की तर्ज पर सस्पेंशन ब्रिज बनाया गया है। यह राजगीर की पंच पहाड़ियों में शामिल व्यवहार गिरी की दो पर्वत श्रृंखलाओं को जोड़ता है। 135 मीटर लंबा और 6 फीट चौड़ा यह सूबे का पहला टूरिस्ट सस्पेंशन ब्रिज है। इस पर करीब 50 लाख रुपए खर्च आए हैं। सबसे खास बात यह है कि इसका निर्माण स्थानीय कारीगर व मजदूरों ने ही किया है, जबकि ग्लास स्काई वॉक के निर्माण के लिए मुंबई से कारीगर बुलाए गए थे। ग्लास स्काई वॉक में अब भी कुछ काम शेष हैं। सतह पर लगाए गए शीशे में संवेदनशीलता डाली जाएगी, अर्थात उस पर पैर रखते ही शीशा चमकने जैसा ही प्रतीत होगा। शीशा का रूप भी कुछ देर के बाद ही वैसा हो जाएगा, आवाज उसी तरह आएगी, लेकिन इसके पहले कुछ दिन उस शीशा को सामान्य ही छोड़ दिया जाना है, क्योंकि संवेदनशीलता डालने के बाद सैलानियों के भयभीत होने की आशंका बनी रहेगी। बिहार के 28 जिलों की भूजल स्तर की रिपोर्ट तैयार, 17 जिलों की स्थिति बेहतर, 9 जिलों में स्थिति खराब। जी हां, बिहार में पीएचईडी ने राज्य के 28 जिलों के भूगर्भ जल स्तर की रिपोर्ट तैयार कराई है। यह रिपोर्ट बताती है कि वर्ष 2020 के 28 फरवरी के अनुपात में 2021 में इस स्थिति को भूगर्भ जल का स्तर 17 जिलों में बेहतर हुआ है, जबकि 9 जिलों में यह स्तर नीचे गया है। वहीं एक जिला सीतामढ़ी में जल स्तर बराबर है। इसको लेकर पीएचईडी ने सभी आवश्यक तैयारी करने का निर्देश जिले को दिया है। राज्य में संक्रमण की बड़ी आशंका, 30 जून तक अलर्ट, होली और लगन के समय लोगों के सैंपल की होगी जांच। जी हां, कोरोना संक्रमण बढ़ने की आशंका पर मुजफ्फरपुर जिले को 30 जून तक अलर्ट मोड पर रखा गया है। होली और लगन में आने जाने वाले अधिक से अधिक लोगों का सैंपल लेकर जांच करने का भी निर्णय लिया गया है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने शुक्रवार की शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में अधिकारियों को कहा कि होली के मौके पर बड़ी संख्या में लोग दिल्ली, मुंबई, कोलकाता समेत अन्य शहरों से आते हैं। त्योहार मनाने के बाद फिर से ये लोग वापस लौटते हैं। वहीं लगन में भी बड़ी संख्या में लोग आते जाते हैं। इस दौरान कोरोना संक्रमण फैले नहीं, इसके लिए प्रोटोकॉल मेंटेन करने का निर्देश दिया गया है। बिहार के 11 जिलों में खुलेंगे चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट। जी हां, समाज कल्याण विभाग 11 जिलों में चाइल्ड फ्रेंडली विशेष कोर्ट बनाने का निर्णय लिया है, जिसका काम इसी वित्तीय वर्ष में पूरा हो जाएगा। समाज कल्याण विभाग ने इस संबंध में चिन्हित जिलों को 20-20 लाख रुपए का आवंटन किया है। इस चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट में पोक्सो एक्ट एवं अन्य बाल अपराधियों के शिकार बने पीड़ित बच्चों के मामलों की सुनवाई होगी।
और अंत की बड़ी खबर, नहीं बढ़ेंगे बिहार में बिजली के दाम, खेती को मिलेगी और सस्ती बिजली। राज्य के करीब एक करोड़ साठ लाख बिजली उपभोक्ताओं को इस साल भी राहत मिल सकती है। बिजली दरों में लगातार तीसरे साल बढ़ोतरी की संभावना नहीं है। साथ ही कृषि सहित कुछ उपभोक्ताओं को विशेष छूट मिल सकती है। बिहार ग्रिड कंपनी लिमिटेड के टैरिफ पिटीशन पर बिहार विद्युत विनियामक आयोग के निर्णय के बाद ये संकेत मिले हैं। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में तपोवन महोत्सव किस त्योहार के मौके पर मनाया जाता है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।